रविवार के दिन राजस्थान नगर निकायों के चेयरपर्सन के चुनावों के परिणाम आ चुके हैं, जिनमें कांग्रेस ने एक तरफा क्लीन स्वीप किया है, जबकि बीजेपी को बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा है। कुल चौवन सीटों में से बारह जिलों की पचास सीटों पर परिणाम घोषित किए जा चुके हैं। इन पचास सीटों में से छत्तीस सीटें कांग्रेस को मिली हैं, जबकि महज बारह सीटें ही बीजेपी को मिल पाई हैं। इनमें से दो सीटें निर्दलीय उम्मीदवारों के हिस्से में आई हैं। इन पचास निकाय सीटों में सात नगर परिषद और तैंतालीस नगर पालिका की सीटें हैं। नगर परिषद की सात सीटों में से पांच सीटें कांग्रेस ने जीती हैं, जबकि बीजेपी केवल एक सीट ही जीत पाई है, जबकि सी एक सीट निर्दलीय उम्मीदवार के हिस्से आई है। जिन पचास सीटों के परिणाम अभी तक आए हैं, उनमें अट्ठाईस पर पुरुष उम्मीदवार और बाईस पर महिला उम्मीदवार जीती हैं। नगर निकाय के चुनावों को राजस्थान विधानसभा की परीक्षा के रूप में देखा जा रहा है, जिसमें कि कांग्रेस को एक तरफा जीत मिली है। हालांकि चुनाव परिणामों से बीजेपी भी कम खुश नहीं है। राजस्थान राज्य प्रभारी और बीजेपी के राष्ट्रीय महामंत्री अरुण सिंह का कहना है कि कांग्रेस के कुशासन से जनता परेशान है और अगर राजस्थान में आज चुनाव हो जाए तो बीजेपी तीन चौथाई बहुमत के साथ सरकार बनाएगी। अरुण सिंह ने यह भी कहा कि पंचायती राज चुनाव में बीजेपी की शानदार जीत की दिल्ली तक चर्चा है और बीजेपी की जीत की राष्ट्रीय नेतृत्व भी प्रशंसा कर रहा है। अरुण सिंह ने कहा कि कांग्रेस पूरी तरह से परिवारवाद की पार्टी है। वर्तमान में सोनिया गांधी है, पहले राहुल गांधी थे, फिर सोनिया गांधी आ गई और अब फिर राहुल गांधी आ जाएंगे। दूसरी तरफ बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो राष्ट्रवाद की विचारधारा को लेकर काम करती है। Bureau report, S P N nine news.